हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में। तो बच्चों, परीक्षा आ चुकी हैं आपकी, तो समय तो आपके पास है ही नहीं है। उम्मीद करता हूँ आपकी तैयारी बहुत बेहतरीन चल रही होगी, आप लोग अच्छी प्रकार से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। और पहला आपका पेपर हिंदी का है, इसके बाद इंग्लिश और तीसरा पेपर आपका पशुपालन का है। तो पशुपालन को लेकर बच्चे बिल्कुल चिंतित नहीं होना है आपको, क्योंकि आज हम लेकर आए हैं आपके लिए पूरे ओटी। बिल्कुल आपका एक ओटी आपके एग्जाम में बाहर नहीं जाने वाला है। बस आपको, आप इस वीडियो को देख भी ना सको ना तो कम से कम सुन लेना, जिससे आप इतना कर सको कि आपके ओटी गलत ना हो। समय आपके पास, आप कानों में ईयरफोन लगा लीजिए, यदि आपको आ, मतलब देखना नहीं है तो मोबाइल को रख दीजिए और कानों में ईयरफोन लगा के आप लोग जो है ना इस वीडियो को सुन लीजिए। सुनने से ही आपको याद हो जाएगा भैया। बस आप इसको देख लीजिए कम से कम, जिससे आपका भला हो जाए, ठीक है ना। बस यही हम चाहते हैं। बच्चों को काफ़ी दिन से मांग थी कि सर कोई ओटी का और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो भी हम लोग लेके आ रहे हैं, तो आप उसके लेकर भी चिंतित ना हो। आईएमपी क्वेश्चन की वीडियो भी आपको एक आध दिन में मिल जाएगी, जल्दी मिल जाएगी, आप परेशान ना हो। बाकी आपके लिए ये ओटी 28 नंबर आपके पक्के हो जाते हैं, यानी आप पास तो बिल्कुल ओटी ओटी से हो जाओगे। इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखते हैं तो ठीक है ना। तो मैं तो देखने की बात नहीं कर रहा हूँ, सब सुनने की बात कर रहा हूँ। आप सुन ना सको तो फिर आप जानो, आपका काम जाने। बाकी मैं यही कहना चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक इस वीडियो को पहुँचाएँ आप लोग। सभी छात्रों का, जितने भी एमपी के बच्चे हों या छत्तीसगढ़ के बच्चों, सभी बच्चों का भला हो सके, यही हमारा उद्देश्य है। क्योंकि एमपी बोर्ड की परीक्षाएँ स्टार्ट हो गई हैं, छत्तीस बोर्ड, छत्तीसगढ़ बोर्ड की होंगी आगे जब भी, तो उनके लिए भी ये काम आएगा वीडियो, ठीक है। बाकी आप लोग अच्छा बारहवीं के यदि छात्र हैं तो आप तक ये वीडियो पहुंच जान, पहुंचाना ही सभी बच्चों, मैं यही कहना चाहूँगा कि सभी बच्चे उसको पहुंचाएं। इस वीडियो को हर छात्र के पास ये वीडियो पहुंचना चाहिए, जिससे उस बच्चे का पूरे 28 नंबर पशुपालन में वो ला सके, ठीक है। चलिए, तो ज़्यादा समय आपका ख़राब हम लोग करेंगे नहीं। वीडियो लगभग आपका एक घंटे से ऊपर भी जा सकता है, तो एक घंटे लगभग कोशिश है कि एक घंटे में हम पूरा करा सकें। एक घंटे का वीडियो है, एक घंटे देख लेते हो, मतलब 28 नंबर पक्के, ठीक है ना। इससे ज़्यादा और मैं आपको क्या बताऊं, बस आप लोग इसको पढ़ लीजिए, इससे बाहर कुछ नहीं है ओटी में, पूरा आपका मतलब पढ़ लिया तो खेला हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए देख लीजिए। तो, तो देखिए बच्चों, जहाँ से भी ओटी आ रहे हैं आपकी, पूरे ओटी कंप्लीटली हम आपको करवाने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पशु प्लेग रोग। पशु प्लेग रोग किससे होता है सब जानते हैं, वायरस या विषाणु के द्वारा होता है, तो कोई किसी को दिक्कत होगी नहीं। खुरपका मुंहपका रोग एक संक्रामक रोग है जो कि किससे होता है, ईओसी वायरस या SAT one, SAT two, SAT three virus के द्वारा भी ये फैलता है।
इसके बाद तीसरा है पशु के खुर एवं मुंह पर छाले एवं घाव होना कौन से रोग का लक्षण है? ध्यान रखें, खुरपका मुंहपका रोग का लक्षण है। क्या है? खुर एवं मुंह पर यदि छाले बन जाते हैं तो ये खुरपका मुंहपका रोग में ऐसा होता है। चौथा है गलघोटू रोग की मृत्यु दर। तो गलघोटू रोग की मृत्यु दर कितनी होती है बच्चों? नब्बे से पंचानवे प्रतिशत पशु मर जाता है। ठीक है, नब्बे से पंचानवे परसेंट होती है। उसके बाद हम बात करें लंगड़ी रोग। लंगड़ी रोग का रोग कारक क्या होता है बच्चों? लंगड़ी रोग का जो रोग कारक होता है वो होता है क्लास्ट्रीडियम सोवेआई। ये क्लास्ट्रीडियम सोवेआई आपके जीवाणु के द्वारा होने वाला रोग है। इसके बाद हम बात करें गलघोंटू रोग में पशु की जीभ सूख कर बाहर निकल आती है। कई बार पूछा गया है किस रोग में पशु की जीभ सूख कर बाहर निकल आती है, तो ध्यान रखें गलघोंटू रोग में पशु की जीभ सूख करके बाहर निकल आती है। ठीक है, बात करते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट आपका है इंथ्रेक्स रोग वेसिलस इंथ्रेसिस द्वारा होता है। ध्यान रखें इंथ्रेक्स जो रोग होता है जिसको हम लोग विषज्वर या जहरी बुखार भी कहते हैं, है रोग वेसिलस इंथ्रेसिस जीवाणु के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है बच्चों? वेसिलस इंथ्रेसिस जीवाणु के द्वारा इंथ्रेक्स रोग होता है। नेक्स्ट है इंथ्रेक्स रोग को पीलिया का बुखार, जहरी बुखार, तिल्ली का बुखार, विषज्वर आदि नामों से जाना जाता है। ध्यान रखें बच्चों, इंथ्रेक्स रोग के इतने सारे नाम है, पीलिया बुखार, जहरी बुखार, तिल्ली का बुखार, विषज्वर, इतने सारे नामों से इसको जाना जाता है। एग्जाम में आप लोग इंथ्रेक्स याद रखें क्योंकि इंथ्रेक्स एक इंग्लिश वर्ड है जिससे आप लोग भूलेंगे नहीं। बाकी और कोई भी नाम पूछ ले तो आप लोग वो बता देना। नेक्स्ट है नवा पशु प्लेग रोग शुष्क मौसम में ज़्यादा फैलता है। शुष्क मतलब गर्मियों में, या कह सकते हैं सूखा जब पड़ता है ना, शुष्क शुष्क रहता है, पानी नहीं बरसता है, तो उस समय यह रोग ज़्यादा फैलता है। कौन सा? पशु प्लेग रोग, जो कि वायरस या विषाणु से होता है, मैं पहले बता चुका हूँ। नेक्स्ट है गलघोंटू रोग का संक्षिप्त नाम क्या है? एच एस। एच एस का मतलब होता है हीमोरेजिक सेप्टिसीमिया। याद रखें हीमोरेजिक सेप्टिसीमिया इसका आपका क्या होता है? पूरा नाम होता है एच एस का, जिसको हम गलघोंटू के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है बच्चों आपका थनैला रोग से ग्रसित पशु की दूध का पीएच। थनैला रोग से ग्रसित पशु का दूध का पीएच कितना होता है? 7.4। कितना हो जाता है बच्चों? 7.4 हो जाता है। विशेष याद रखें, थनैला रोग पशु में बैक्टीरिया या जीवाणु से होने वाला एक रोग है, इस बात का आप लोग विशेष याद रखें। बारहवां आपका पॉइंट है थनैला रोग किसके द्वारा होता है? मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि थनैला रोग स्ट्रेप्टोकोकाई जीवाणु के द्वारा होने वाला एक रोग है और ये थनैला रोग आपके सभी पशुओं में होता है, चाहे गाय हो, भैंस हो, बकरी हो। ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बच्चों तेरहवें पॉइंट की। तेरहवां पॉइंट है विषज्वर रोग में पशु के प्राकृतिक छिद्रों से कोलतार जैसा पदार्थ निकलने लगता है। याद रखें विषज्वर जो रोग होता है इसमें पशु के प्राकृतिक जो छिद्र होते हैं, छिद्र को हम लोग छिद्र कर लीजिए, उन छिद्रों से कोलतार जैसा, कोलतार मतलब जैसे डम्मर होता है ना, उसके जैसा पदार्थ निकलने लगता है। चौदहवां पॉइंट है गलघोंटू रोग को घोटुआ, घुर्रा, नाविक ज्वर, एच एस, घुड़का आदि नामों से जाना जाता है।
गलघोंटू जो रोग होता है बच्चों, इसको इतने सारे नामों से जाना जाता है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं गलघोंटू। जो गलघोंटू रोग है, गलघोंटू रोग गाय में किसके द्वारा होता है? गाय में याद रखना आपका जो होता है वो बोवी सेप्टिका एवं भैंस में होता है पास्चुरेला बोबेली सेप्टिका जीवाणु के द्वारा होता है। गलघोटू गाय में किसका होता है, किसके द्वारा होता है? पास्चुरेला बोविसेप्टिका। और भैंस में किसके द्वारा होता है? पास्चुरेला बोबेली सेप्टिका जीवाणु से होता है। इसके बाद हम बात करते हैं सोलहवां पॉइंट की। सोलहवां आपका जो पॉइंट है वो है पशु प्लेग रोग की इंक्यूबेशन अवधि होती है तीन से आठ दिन। इंक्यूबेशन अवधि का मतलब होता है उद्भवन काल। उद्भवन काल मतलब पशु में किसी भी जीवाणु या विषाणु ने एंटर किया और उसके जो लक्षण प्रकट होने का समय होता है, उसके बीच का जो भी समय है उसको उद्भवन काल या इंक्यूबेशन अवधि कहा जाता है। इसके बाद सत्रहवां पॉइंट है बच्चों, थनैला रोग में पशु के ऐन से पीला एवं लाल दूध निकलने लगता है। कौन से रोग में? थनैला जो रोग होता है पशु में, यह रोग में पशु के ऐन से पीला या लाल दूध निकलता है, क्योंकि लाल इसलिए निकलता है उसके साथ ब्लड भी आ जाता है। क्या आ जाता है बच्चों? उसके साथ ब्लड भी आ जाता है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे बच्चों नेक्स्ट पॉइंट की, और नेक्स्ट पॉइंट देखिए आप, गलघोंटू रोग में युवा अवस्था के पशु अधिक प्रभावित होते हैं। ध्यान रखना, गलघोंटू रोग जो होता है उसमें युवा अवस्था के, जिनकी उम्र आपकी युवा होती है, वो पशु सबसे ज़्यादा उनमें गलघोंटू रोग होता है। Important है, जीभ पर दर्द भरी सूजन किस रोग का लक्षण है? याद रखना, ये लंगड़ी रोग का लक्षण है। जीभ पर दर्द भरी सूजन ये लंगड़ी रोग का लक्षण है, विशेष याद रखें बच्चों। इसके बाद ट्वेंटी है, स्वास्थ्य गाय का तापमान। स्वस्थ, स्वास्थ्य नहीं है ये स्वस्थ है। स्वस्थ गाय जो होती है उसका टेम्परेचर 101.4 डिग्री फ़ारेनहाइट के समथिंग होता है। देखो 101 या 102 डिग्री फ़ारेनहाइट, ये गाय भैंस का लगभग सेम होता है, 101 से 102 डिग्री फ़ारेनहाइट। ये याद रखें, कंफ्यूज ना हो एग्जाम में, ठीक है ना, टेम्परेचर। इसके बाद ट्वेंटी वन है, लंगड़ी रोग को जहरबाद, इकटंगा, लंगड़िया, चुरचुरिया आदि नामों से जाना जाता है। याद रखें, लंगड़ी रोग जो होता है उसको जहरबाद, इकटंगा, लंगड़िया, चुरचुरिया आदि नामों से जाना जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है बच्चों, खुरपका मुंहपका रोग को गाय में सबसे अधिक होता है। ध्यान रखें, खुरपका मुंहपका रोग सबसे ज़्यादा किसमें होता है? गाय में। और किसके द्वारा होता है? विषाणु। विषाणु का नाम क्या है? एओसी। इसके बाद हम बात करते हैं खुरपका मुंहपका रोग गाय में सबसे अधिक होता है। Then है पशु प्लेग रोग को शीतला, एप्तस ज्वर, माता, पोका पोकनी आदि नामों से जाना जाता है। ये पशु प्लेग जो भी विषाणु से, देखो विषाणु से दो रोग हो रहे हैं, कौन कौन से हो रहे हैं आपके, याद रखें। विषाणु से दो रोग कौन कौन से हो रहे हैं, एक है खुरपका मुंहपका रोग और दूसरा कौन सा रोग है आपका, पशु प्लेग रोग। और बाकी लंगड़ी रोग है, गलघोंटू है आपका, थनैला है आपका, है ना, जो भी रोग हैं आपके, लंगड़ी है, जो भी रोग हैं आपके, वो सभी जीवाणु के द्वारा हो रहे हैं। तो आप लोग याद रखें, ठीक है ना, विषाणु वाले और जीवाणु वाले अलग अलग, बस दो रोग याद रखना है विषाणु वाले, कौन कौन से, खुरपका मुंहपका और पशु प्लेग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं लंगड़ी रोग में पशु के रक्त से सड़े मक्खन जैसी गंध आने लगती है। लंगड़ी रोग जब होता है तो पशु के जो रक्त होता है, खून होता है, उसे सड़े मक्खन की जैसी गंध आने लगती है। पच्चीसवां बच्चों, गलघोंटू रोग में पशु के सांस लेते समय घुर्र घुर्र की आवाज़ आती है। कैसी आवाज़ आती है? घुर्र घुर्र। जब पशु सांस लेता है तो घुर्र घुर्र की आवाज़ आने लगती है। इसके बाद हम बात करते हैं लंगड़ी रोग में सूजन वाले भाग को दबाएं तो चरचराहट की आवाज़ आती है। विशेष याद रखना, लंगड़ी रोग में जो पशु को सूजन आ जाती है शरीर पर, उसको यदि दबाया जाए तो चरचराहट की आवाज़ आने लगती है। इसके बाद सत्ताईसवां है, स्वस्थ बकरी का तापमान 101 से 103.5 डिग्री फ़ारेनहाइट तक होता है। ये बकरी का टेम्परेचर है, ये भी आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट है इंथ्रेक्स रोग का उद्भवन काल। तो इंथ्रेक्स रोग का जो उद्भवन काल होता है बच्चों, वो 11 से 14 घंटे, कई जगह आपको 12 से 24 घंटे भी मिल जाएगा। याद रखें, इंथ्रेक्स रोग का उद्भवन काल 11 से 14 या आपको मिल जाएगा 12 से 24 घंटे। और गलघोंटू रोग का जो उद्भवन काल होता है बच्चों, वो होता है आपका कितने समय का? एक से तीन दिन का, एक से तीन दिन का। और लंगड़ी रोग का जो उद्भवन काल होता है वो होता है एक से पाँच दिन का। और खुरपका मुंहपका रोग का होता है एक से छः दिन का। याद रखें, ये चारों रोगों के आपके उद्भवन काल दे रखे हैं और उद्भवन काल का क्या मतलब होता है वो मैं आपको बता चुका हूँ। याद रखें, इंथ्रेक्स रोग का 11 से 14 घंटे या 12 से 24 घंटे, गलघोंट रोग का एक से तीन दिन, कई जगह एक से दो दिन मिल जाएगा आपको, या ये भी मिल जाता है 12 से बहत्तर घंटे भी मिल जाता है लिखा हुआ, तो कंफ्यूज ना हो। लंगड़ी रोग का एक से पाँच दिन और खुरपका मुंहपका रोग का एक से छः दिन आपका उद्भवन काल होता है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं खुरपका मुंहपका रोग में पैर डुबकी कराई जाती है। क्या कराई जाती है बच्चों? खुरपका मुंहपका जब रोग होता है तो पशुओं को पैर डुबकी कराई जाती है। मतलब एक गड्ढा खोदा जाता है, एक फीट चौ-, एक मीटर लंबा चौड़ा, और उसमें कॉपर सल्फेट जो होती है, नीला थोथा जिसको बोलते हैं, तूतिया का घोल बोलते हैं, तो उसमें कीचड़ डाल करके, की पानी डाल करके कीचड़ हो जाता है, फिर उसमें दवा डालते हैं और उसमें से पशुओं को निकाला जाता है, उसको बोलते हैं फुटपाथ कराना या पैर डुबकी कराना। ध्यान रखें, फुटपाथ किस रोग में कराई जाती है? खुरपका मुंहपका रोग में। कौन सी दवा का उपयोग करते हैं? कॉपर सल्फेट या नीला थोथा, जिसको तूतिया का घोल के नाम से भी जाना जाता है। बात करते हैं हम लोग आगे। नेक्स्ट है बच्चों आपका, पशु के बीमार होने पर पशु का तापमान बढ़ जाता है। सिंपल सा पॉइंट है, सब जानते हैं। दुग्ध ज्वर रोग में पशु का तापमान घट जाता है। एक रोग है सिर्फ आपका, कौन सा रोग है जिसका नाम है दुग्ध ज्वर, और ये कैल्शियम की कमी से होता है पशु में, और ये ऐसा रोग है जिसमें पशु का तापमान हमेशा घटता है। बाकी जितने भी रोग हैं, चाहे एंथ्रेक्स हो, चाहे लंगड़ी हो, चाहे गलघोंटू हो या पशु प्लो हो, प्लेग हो, तो सभी रोगों में पशु का तापमान बढ़ेगा, लेकिन दुग्ध ज्वर एक ऐसा रोग होता है जिसमें पशु का टेम्परेचर घट जाता है। थनैला रोग में स्ट्रिप का परीक्षण करते हैं। जी हाँ, स्ट्रिप का परीक्षण क्या होता है आपको अच्छी तरह मालूम हुआ कि किसी भी थनैला रोग से ग्रसित पशु के थन से क्या निकालते हैं? दूध, जो कि एक कप लेते हैं, कप के ऊपर एक काला कपड़ा डालते हैं और उसके ऊपर दूध निकालते हैं। फिर उस दूध को जो है ना कहाँ पहुँचा दिया जाता है? लैब में जाँच करने के लिए पहुँचाया जाता है। तो उसे हम लोग स्ट्रिप कप परीक्षण के नाम से जानते हैं और ये थनैला रोग में किया जाता है। इस बात का विशेष याद रखें आप लोग। इसके बाद हम बात करते हैं पशुओं की रोगों की रोकथाम के लिए अस्वस्थ पशु को स्वस्थ पशु से अलग कर देना चाहिए। सिंपल सा पॉइंट है, इसमें ज़्यादा कोई दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद गलघोंटू रोग में पशु के नाक, पशु के मुंह एवं नाक से क्या आने लगती है? लार आने लगती है। ठीक है। लंगड़ी रोग में मृत्यु दर पंचानवे परसेंट होती है, विशेष याद रखें, कई बार पूछा गया प्रश्न है। और नेक्स्ट है, इंथ्रेक्स रोग से मरे हुए पशु को चूना डालकर गाड़ देना चाहिए। ध्यान रखें, इंथ्रेक्स रोग से मरे हुए पशु को चूना डालकर गाड़ देना है, जलाना नहीं है, क्योंकि इसके बैक्टीरिया सभी में फैल जाते हैं और ये रोग इंथ्रेक्स रोग एक ऐसा रोग है जो पशुओं से मनुष्य में भी फैल जाता है। नेक्स्ट है आपका पशु प्लेग रोग में पशु को कब्ज होने के बाद पिचकारी नुमा दस्त होते हैं। सही बात है, पशु प्लेग रोग में पहले पशु को कब्ज होती है, इसके बाद उसको पिचकारी नुमा दस्त होने लग जाते हैं। नेक्स्ट है, इंथ्रेक्स रोग से मरे हुए पशु का सब विच्छेदन नहीं करना चाहिए। और क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि मैं बता रहा हूं आपको कि यह रोग एक ऐसा रोग है जो पशुओं से मनुष्य में भी फैल जाता है। ठीक है, ये बात का विशेष याद रखेंगे आप लोग। इसके बाद हम बात करते हैं खुरपका मुंहपका रोग में फुटबाथ कराने के लिए नीला थोथा या कॉपर सल्फेट का उपयोग किया जाता है। ये चीज़ मैं आपको क्लियर कर चुका हूं पहले। चालीसवां है, पशु प्लेग रोग में जीटीबी का टीका लगाया जाता है। जीटीबी मतलब आपकी गोट टिश्यू वायरस होता है, इसका टीका पशु प्लेग रोग जिसको रेंडर पेस्ट के नाम से जाना जाता है उसका टीका लगाया जाता है। नेक्स्ट है आपका दुधारू बकरियां। दुधारू बकरी कौन कौन सी होती हैं? बीटल, जमुनापारी, मेहसाना और मारवाड़ी, ये चारों बकरियां आपकी दूध देने वाली होती हैं। इसके बाद हम बात करते हैं बच्चों विदेशी नस्लें बकरी की। तो बकरी की सानेन बकरी विदेशी है, न्यूबियन है, अल्पाइन है और अंगोरा, ये चारों बकरियां आपकी कैसी हैं बच्चों? याद रखना ये चारों बकरियां आपकी विदेशी बकरियां हैं। इसके बाद हम बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट मांस वाले के मांस के लिए पाली जाने वाली बकरियों के नाम। तो मांस के लिए हम पाली जाती हैं जैसे आपकी है कौन सी? चेंगू, ब्लैक बंगाल, गंजम और मालाबारी, ये बकरी आपकी जिनसे मांस प्राप्त होता है उसके लिए पाली जाती हैं। इसके बाद हम बात करते हैं बच्चों मांस वाली जातियों से उत्तम कोटि का ही मांस प्राप्त होता है। सब जानते हैं कि मांस वाली जो जातियां होती हैं उनसे उत्तम कोटि का ही मांस प्राप्त होता है, ये जनरली आपको पता होना चाहिए। इसके बाद हम बात करते हैं बकरी के दूध में खनिज लवण, विटामिन्स एवं उचित मात्रा में पाए जाते हैं। सही बात है, जो बकरियां होती हैं उनके दूध में खनिज लवण और विटामिन्स ये उचित मात्रा में पाए जाते हैं।
देन है बकरी के दूध में साढ़े चार परसेंट वसा होती है। इस बात को भी सब लोग जानते हैं कि जो बकरी होती है, बकरी के दूध में साढ़े चार परसेंट लगभग फैट पाई जाती है। इसके बाद बकरी के दूध का पीएच मान सेवन पॉइंट फोर होता है। और एक बात और आप लोग याद रखना, जिस गाय को थनैला रोग होता है उसकी भी दूध का पीएच मान सात पॉइंट चार हो जाता है। मतलब दूध जो होता है बकरी का वो क्षारीय होता है, ये ध्यान रखें आप लोग। क्षारीय मतलब जिसका सात से ऊपर पीएच गया, मतलब समझ लीजिए वो क्षारीय हो गया, और जिसका सात से नीचे गया वो समझ लीजिए आपका क्या होता है, अम्लीय होता है। इसके बाद हम लोग आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है आपका गद्दी जो बकरी है, गद्दी जो बकरी है ये बोझा ढोने वाली बकरी है, वजन ढोती है, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम करती है वजन को। और जमुनापारी बकरी जो कि दुकाजी नस्ल है, और दुकाजी का मतलब होता है बच्चों कि आपको दूध भी देती है और दूसरा इससे मांस भी अच्छी कोटि का प्राप्त होता है। मतलब दूध मांस दोनों चीज़ें यदि मिल रही हैं तो वो दुकाजी है, मतलब दो काम कर रही है, दूध भी दे रही है आपको और मांस भी आपको प्राप्त करा रही है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं मांस वाली जातियों से उत्तम कोटि का मांस प्राप्त होता है। मांस वाली जो जातियाँ हैं आपकी बकरी की, उनसे उत्तम कोटि का मांस प्राप्त होता है, ये तो मैं आपको अभी क्लियर कर चुका हूँ। इसके बाद हम बात करें बच्चों बर्बरी बकरी। तो बर्बरी बकरी को शहरी बकरी के नाम से जानते हैं। शहरी बकरी मतलब सिटी गॉड। इसका मतलब है ये शहरी बकरी ऐसी बकरी होती है बच्चों बर्बरी, जो इसको शहर में मतलब सिटी वाले लोग पालते हैं। तो याद रखें बर्बरी बकरी एक शहरी बकरी होती है और शहरी बकरी के नाम से शहर में पाला जाता है और एक खूंटे पर रहकर ये चारा चरती है, वहीं पर खूंटे पर इसको पाला जा सकता है। सानेन बकरी को दूध की रानी कहते हैं, सब जानते हैं सानेन जो बकरी है इसे मिल्क ऑफ क्वीन कहा जाता है। नेक्स्ट है पश्मीना। पश्मीना आपका कश्मीरी बकरी से प्राप्त होता है। ये पश्मीना क्या होता है थोड़ा सा देख लीजिए। जो कश्मीरी बकरी होती है इसके बड़े-बड़े बाल होते हैं, उनके नीचे कुछ पतले रोम पाए जाते हैं। रोम मतलब पतले बाल, उनको ही हम लोग पश्मीना कहते हैं। याद रखें कश्मीरी बकरी के लंबे लंबे बालों के नीचे कुछ रोम होते हैं, उसको हम लोग पश्मीना कहते हैं। ठीक है, विशेष याद रखें। अंगोरा बकरी से प्राप्त बालों को मोहेर कहा जाता है। याद रखें अंगोरा जो बकरी है उससे प्राप्त जो बाल होते हैं उनको क्या बोलते हैं, उनको मोहेर कहते हैं। क्या कहते हैं, मोहेर कहा जाता है। नेक्स्ट है केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान का है, तो केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान आपका मथुरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। कहां पर है? मथुरा उत्तर प्रदेश में है केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान। इसके बाद हम लोग आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है आपका बकरियों का गर्भकाल। तो बकरियों का गर्भकाल होता है बच्चों 145 से 150 दिन का। बकरी का गर्भकाल कितने दिन का होता है? 145 से 150 दिन का उनका गर्भकाल होता है। तेरहवां है एक वर्ष में दो बार बच्चे। एक वर्ष में दो बार बच्चे कौन सी बकरी देती है? तो ध्यान रखें एक वर्ष में दो बार बच्चे देने वाली जो बकरी की नस्ल है वो है बर्बरी। याद रखें जिसको शहरी बकरी के नाम से हम लोग जान रहे थे ना, वही बकरी एक बार में दो बच्चे देती है, कभी कभी तो तीन भी देती है, ध्यान रखें आप लोग।
इसके बाद हम बात करेंगे बकरी को गरीब की गाय कहते हैं। सब जानते हैं बकरी जो होती है ना, इसे गरीब की गाय कहा जाता है। नेक्स्ट है गद्दी और चंबा। गद्दी और चंबा जो बकरी हैं, इनसे ऊन प्राप्त होती है। इनसे क्या प्राप्त होती है? ये ऊन वाली बकरी की नस्लें हैं। जमुनापारी बकरी का मूल स्थान कहाँ पर है? तो जमुनापारी बकरी का मूल स्थान इटावा जिला है, जो कि उत्तर प्रदेश में है। मतलब यमुना चंबल का जो क्षेत्र है, यमुना चंबल वाला जो क्षेत्र है, वो जमुनापारी बकरी का मूल स्थान या उत्पत्ति स्थान माना जाता है। देखिए, मूल स्थान और उत्पत्ति स्थान का मतलब एक ही है, क्योंकि जिस बकरी को सबसे पहले जहां पर देखा गया वहीं पर उसका ओरिजिन या उत्पत्ति स्थान या मूल स्थान इसको मान लिया गया है। इस बात का आप लोग विशेष याद रखें। Then हम बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट आपका सानेन बकरी का उत्पत्ति स्थान कहाँ है? तो सानेन बकरी का उत्पत्ति स्थान है बच्चों स्विट्जरलैंड। कहाँ पर है? सानेन बकरी का उत्पत्ति स्थान स्विट्जरलैंड है। स्विट्जरलैंड कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड। विशेष याद रखें, स्विट्जरलैंड है सानेन बकरी का उत्पत्ति स्थान। Then है बच्चों आपका बकरियों में एक बीमारी होती है जिसका नाम है ब्रूसेलोसिस। और ब्रूसेलोसिस जो बीमारी है ये किसके द्वारा होती है? ये विषाणु के द्वारा होती है। किसके द्वारा होती है? ये विषाणु के द्वारा होती है। और इस विषाणु के परीक्षण के लिए एक टेस्ट करते हैं जिसका नाम है एलिसा टेस्ट। याद रखें, विषाणु की जांच करने के लिए, चेक करने के लिए एक टेस्ट किया जाता है जिसका नाम विशेष याद रखेंगे, उसका नाम है एलिसा टेस्ट। कौन सा टेस्ट है बच्चों? एलिसा टेस्ट विषाणु की जांच करने के लिए किया जाता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। बर्बरी बकरी, बच्चों बर्बरी बकरी प्रतिदिन एक से डेढ़ लीटर दूध देती है। बर्बरी बकरी है ना, कितना दूध देती है? एक से डेढ़ लीटर तक दूध दे देती है। इसके बाद है गद्दी बकरी के बाल इतने लंबे होते हैं कि उसके बालों से रस्सियां बनाई जाती हैं। क्या बनाई जाती हैं? गद्दी बकरी के बालों से बच्चों रस्सियां बनाई जाती हैं, ये विशेषकर आप लोग याद रखिएगा। इसके बाद अंगोरा बकरी की जो खाल होती है उसका रंग कैसा होता है? तो अंगोरा बकरी की खाल का रंग बच्चों गुलाबी होता है। कैसा होता है? अंगोरा बकरी की खाल का रंग गुलाबी होता है। सानेन बकरी सफ़ेद या क्रीम कलर की होती है। सब जानते हैं जो सानेन बकरी होती है इसका रंग सफ़ेद या क्रीम कलर का होता है, सफ़ेद या क्रीम कलर। सानेन बकरी प्रतिदिन बच्चों दो से ढाई लीटर दूध देती है। कितना देती है? सानेन बकरी जो होती है ये प्रतिदिन लगभग दो से ढाई लीटर तक दूध दे देती है। अब बर्बरी का याद रखें वो एक डेढ़ लीटर दूध देती है, जबकि सानेन बकरी दो से ढाई लीटर तक दूध देती है। कश्मीरी बकरी से 90 से 120 ग्राम प्रतिवर्ष पश्मीना प्राप्त होता है। पश्मीना क्या होता है मैं आपको क्लियर कर चुका हूं। जमुनापारी बकरी के पिछले पैरों पर लंबे घने बाल पाए जाते हैं। कैसे बाल पाए जाते हैं? लंबे घने बाल पाए जाते हैं। इस बात का विशेष आप लोग याद रखिएगा।
नेक्स्ट बात हम लोग करते हैं बच्चों केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान की। केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ध्यान रखें केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान अंबिका नगर टोंक राजस्थान में है। कहाँ पर है? केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है बच्चों? अंबिका नगर टोंक राजस्थान। इसके बाद है विश्व की सर्वाधिक लंबे कानों वाली भेड़ कौन सी है? तो ध्यान रखें वो है लोही। कौन सी है बच्चों? विश्व की सर्वाधिक लंबे कानों वाली भेड़ की नस्ल कौन सी है? लोही। संसार की सबसे पतली ऊन मेरीनो नस्ल से मिलती है। कौन सी नस्ल की भेड़ से मिलती है? ध्यान रखें मेरीनो से। इसके बाद हम बात करते हैं कालीन हेतु। कालीन बोले तो कारपेट। कारपेट तो जानते होंगे जो शादियों में बिछाया जाता है। तो कालीन हेतु विश्व भर में प्रसिद्ध नस्ल कौन सी है? तो ध्यान रखें बीकानेरी। कौन सी नस्ल है? बीकानेरी से सबसे बेस्ट आपकी कारपेट मिलती है। नेक्स्ट है बच्चों आपका भेड़ का गर्भकाल। तो भेड़ का गर्भकाल भी डेढ़ सौ दिन का होता है। देखो बकरी का 145 से 150 दिन बताया था और भेड़ का भी लगभग 150 दिन का होता है, ये ध्यान रखें। गर्भकाल मतलब जानते हो जब से भेड़ बकरी कोई भी प्रेग्नेंट हुई हो और जब तक बच्चा पैदा करती है तब तक का जो बीच का समय होता है उसे गर्भकाल कहते हैं। मेरीनो नस्ल, मेरीनो नस्ल का मूल स्थान कहाँ है? तो ध्यान रखें स्पेन है। देखो कंफ्यूज मत हो जाना, जो सानेन बकरी है उसका उत्पत्ति स्थान है स्विट्जरलैंड, और जो मेरीनो नस्ल है जो कि भेड़ की है वो भेड़ का मेरीनो मूल का कहाँ पर है? स्पेन है। ये याद रखना, नहीं कंफ्यूज हो जाओ आप लोग, ठीक है। बात करते हैं हम लोग आगे। लोही, लोही भेड़ का मूल स्थान कहाँ है? पाकिस्तान। लोही भेड़ का मूल स्थान कहाँ है बच्चों? लोही भेड़ का मूल स्थान है पाकिस्तान का मुल्तान शहर। मुल्तान शहर, मुल्तान का सुल्तान वीरेंद्र सहवाग का नाम सुना है आपने, बहुत बढ़िया। तो लोही भेड़ का मूल स्थान है पाकिस्तान का मुल्तान। और एक चीज़ और आपको मालूम होगी कि लोही भेड़ दुनिया में विश्व की सबसे लंबे कानों वाली भेड़ होती है। ये चीज़ मैं आपको क्लियर कर चुका हूँ। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट है हिसारडेल। बच्चों हिसारडेल, विलोरी, लोही और कच्ची ये भेड़ की द्विकाजी नस्लें हैं। बच्चों हिसारडेल, विलोरी, लोही, कच्ची, मतलब ये द्विकाजी का मतलब ये होता है बच्चों, देखो बकरी में तो दुकाजी का मतलब ये था कि वो दूध देती है और मांस देती है, लेकिन भेड़ में द्विकाजी का मतलब ये होगा कि ये ऊन देती है और साथ में मांस भी, मतलब मांस एवं ऊन के लिए पाली जाने वाली भेड़ें दुकाजी नस्लें होती हैं। नेक्स्ट है मेरिनो, कॉरिडेल, रेम्बुलेट, लीसेस्टर, ये भेड़ की विदेशी नस्लें हैं। याद रखिएगा मेरिनो, कॉरिडेल, रेम्बुलेट, लीसेस्टर, ये चारों आपकी भेड़ की विदेशी नस्लें हैं, जबकि बीकानेरी, मारवाड़ी, भाकरवाल, कटनाय भेड़ की ऊन के लिए पाले जाने वाली नस्लें हैं। इनसे ऊन प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है बच्चों? इनसे ऊन की प्राप्ति होती है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट मारवाड़ी, चोकला, नाली, मालपुरा, ये मध्य प्रदेश में पाली जाने वाली भेड़ की नस्ल है। कौन कौन सी? मारवाड़ी, चोकला, नाली, मालपुरा, ये मध्य प्रदेश में पाली जाने वाली भेड़ की नस्ल है। नेक्स्ट है चोकला नस्ल को राजस्थान की मेरीनो कहते हैं। इंपॉर्टेंट है, याद रखें, चोकला नस्ल जो भेड़ की होती है इसको राजस्थान की मेरीनो के नाम से जाना जाता है।
नेक्स्ट है आपका नेलोरी मांड्या। नेलोरी मांड्या जालोनी, ये ऐसी भेड़ की नस्लें हैं जो मांस के लिए पाली जाती है। किसके लिए पाली जाती हैं? मांस के लिए पाली जाती हैं, ध्यान रखें आप लोग। नेक्स्ट है बच्चों आपका इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट। याद रखें इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका कहाँ पर है? इज्जत नगर बरेली उत्तर प्रदेश में ये स्थित है। कहाँ पर है? इज्जत नगर बरेली उत्तर प्रदेश में ये आपका स्थित है।
नेक्स्ट है बच्चों कठियावाड़ी जो भेड़ होती है, कठियावाड़ी भेड़ के गले के नीचे क्या पाए जाते हैं? अपेंडिक्स। मतलब कोई भेड़ है तो उसके जो गला होता है ना, वहाँ पे इस प्रकार के दो अपेंडिक्स पाए जाते हैं। और कठियावाड़ी जो भेड़ होती है ना बच्चों, इसको <coughs> नेक्स्ट हम बात करेंगे मगरा नस्ल की। मगरा नस्ल की भेड़ की ऊन में चौरानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत शुद्ध ऊनी रेशा होता है। याद रखें जो मगरा नस्ल होती है इसकी भेड़ की ऊन में 94.5% ऊनी रेशा होता है। Then मारवेड़, मारवाड़ी जो भेड़ है, मारवाड़ी भेड़ की ऊन को विदेशों में जोरिया कहते हैं। विशेष याद रखना बच्चों, मारवाड़ी जो भेड़ है उसकी ऊन को विदेशों में क्या कहा जाता है? उसको विदेशों में जोरिया कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? उसको जोरिया कहा जाता है। गुरेज भेड़ से रेशा रहित अधिक चिकनाई युक्त ऊन प्राप्त होती है। याद रखें बच्चों, गुरेज जो भेड़ है उससे रेशा रहित एवं अधिक चिकनाई युक्त आपका ऊन प्राप्त होती है। मक्खन, मक्खन में सुवास डाई एसिटाइल के कारण आती है। याद रखना मक्खन में जो गंध आती है, सुगंध आती है ना, वो किसके कारण आती है? डाई एसिटाइल के कारण आती है। क्रीम सेपरेटर किस बल पर कार्य करता है? ध्यान रखें, क्रीम सेपरेटर आपका जो होता है, क्रीम निकालने की जो मशीन होती है उसको क्रीम सेपरेटर कहते हैं, और ये अपकेंद्रीय बल पर काम करता है। सेंट्रीफ्यूगल मेथड इसको कहा जाता है। किस पर काम करता है? अपकेंद्रीय बल या सेंट्रीफ्यूगल मेथड इसे कहा जाता है। शुद्ध दूध का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? तो याद रखें शुद्ध जो दूध होता है उसका अपेक्षित घनत्व 1.032 होता है। कितना होता है? 1.032 होता है। नेक्स्ट है क्रीम निकालते समय दूध का तापमान। तो क्रीम निकालते समय दूध का टेम्परेचर लगभग एक पंचानवे से 105 डिग्री फ़ारेनहाइट होना चाहिए या उपयुक्त होता है।
बात करते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट, क्रीम पकाने का उपयुक्त तापक्रम। तो क्रीम पकाने का जो उपयुक्त तापक्रम है बच्चों वो कितना होता है? 18 से 21 डिग्री सेल्सियस। कितना होता है? 18 से 21 डिग्री सेल्सियस होता है। इसके बाद करें मक्खन में नमक कितने परसेंट मिलाना चाहिए? तो नम, मक्खन में जो नमक है वो मिलाना चाहिए आपका एक परसेंट। कितना मिलाना चाहिए बच्चों? एक परसेंट नमक मिलाना चाहिएगा। देन बात करते हैं हम लोग घी को 110 से 120 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करना चाहिए। जी हाँ, जब हम घी बनाते हैं मक्खन से या क्रीम से तो उसको गर्म किया जाता है, तो ध्यान रखें 110 से 120 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर गर्म किया जाता है। देन है मक्खन में 80 परसेंट वसा अनिवार्य है। जी हाँ बच्चों, मक्खन में फैट कितना होता है? तो मक्खन में जो वसा की मात्रा है वो 80 परसेंट होती है। कितनी परसेंट होती है? 80 परसेंट वसा पाई जाती है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट बच्चों, व्यावसायिक तौर पर क्रीम से घी बनाया जाता है। व्यावसायिक तौर पर हम लोग बात करें तो जो कॉमर्शियल तौर पर बात करें तो ज़्यादातर जो घी बनाया जाता है वो क्रीम से ही बनाया जाता है। नेक्स्ट है गाय का दूध पीला। गाय का दूध पीला किसके कारण होता है? ध्यान रखें कैरोटीन के कारण होता है। दूध जो होता है आपने देखा होगा जनरली भैंस का दूध सफ़ेद होता है, लेकिन गाय का थोड़ा सा पीलापन लिए होता है। क्यों होता है? क्योंकि उसमें कैरोटीन पाया जाता है। क्या पाया जाता है बच्चों? कैरोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट है एनडीआरआई। तो एनडीआरआई कहाँ पर है बच्चों? एनडीआरआई आपका करनाल हरियाणा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? एनडीआरआई करनाल हरियाणा में स्थित है। नेक्स्ट है क्रीम में वसा की मात्रा। बच्चों क्रीम में वसा की मात्रा 25 परसेंट से अधिक होना चाहिए। क्रीम में जो वसा है वो कितने परसेंट होना चाहिए? 25 परसेंट से अधिक होना चाहिए। नेक्स्ट है बच्चों क्रीम को मथते समय अम्लता कितनी होना चाहिए? तो क्रीम जब मथते हैं तो उसमें 0.20 से 0.25 परसेंट होना चाहिए अम्लता। तो है घी में पानी की मात्रा याद रखें 0.5 परसेंट होती है, यानी 99.5 परसेंट उसमें वसा पाया जाता है घी में। याद रखना, विशेष याद रखना, कई बार पूछा गया प्रश्न है कि घी में फैट कितना, 99.5 परसेंट और बचा हुआ क्या, 0.5 परसेंट उसमें जल बचता है। इसके बाद मक्खन उठाने वाले यंत्र का नाम क्या है? तो मक्खन जो उसको उठाया जाता है, जब बनाया जाता है तो उसको उठाने का जो एक यंत्र होता है उसे स्कूप के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं उसे? स्कूप। बटर वर्कर में मक्खन से पानी अलग करने के लिए नमक मिलाते हैं। जी हाँ बच्चों, बटर वर्किंग जब की जाती है तो मक्खन से जो एक्स्ट्रा पानी होता है उसको बाहर निकालने के लिए उसमें एक परसेंट नमक मिलाया जाता है। दूध की अपेक्षा क्रीम हल्की होती है, सही बात है, क्योंकि दूध जो होता है ना, दूध के ऊपर आपने देखा होगा कि एक लेयर बन जाती है जो कि किसकी लेयर होती है, क्रीम की, जनरली फैट उसमें आ जाता है। तो ध्यान रखें दूध की अपेक्षा जो क्रीम होती है वो हल्की होती है, इस कारण से ऊपर तैरती है। मक्खन में 12 से 16 परसेंट जल होता है। स्पेशल क्वेश्चन है, ध्यान रखें, मक्खन में 12 से 16 प्रतिशत क्या पाया जाता है जल, और बाकी 80 परसेंट वसा होता है, ये मैं आपको अभी बता चुका हूँ।
नेक्स्ट बात करते हैं प्लास्टिक क्रीम। तो प्लास्टिक जो क्रीम होती है बच्चों, इसमें प्लास्टिक क्रीम क्योंकि प्रकार है क्रीम का, तो इसमें 60 से पिचासी परसेंट वसा होती है। बहुत सारे सोच रहे होंगे कि सर क्रीम प्लास्टिक की भी बनी होती है। नहीं भैया, उसका नाम है प्लास्टिक क्रीम, समझ रहे हैं ना आप लोग। तो प्लास्टिक की कोई क्रीम नहीं होती है, प्लास्टिक क्रीम उसका नाम है और उस क्रीम में 60 से पिचासी परसेंट फैट पाई जाती है। नेक्स्ट है आपका घी में, देखो 99.9 लिख लेना इसको, 99.9 लिख लीजिए, मैं तो कह रहा हूँ आपको 99.5 सॉरी 99.5% वसा पाई जाती है। दूध में वसा गोलिकाओं के रूप में पाई जाती है, ये भी याद रखें। दूध में जो फैट होती है वो किसके रूप में पाई जाती है? गोलिकाओं के रूप में। दूध में खटास लैक्टोबैसिलस लैक्टिस जीवाणु द्वारा होती है, याद रखें। दूध में जो खटास उत्पन्न होती है वो किसके द्वारा? लैक्टोबैसिलस लैक्टिस जीवाणु के द्वारा। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बच्चों आइसक्रीम में वसा की मात्रा। तो आइसक्रीम में जो फैट होता है वो कितना होता है? 10 से 12 प्रतिशत होता है। कितना होता है आइसक्रीम में? 10 से 12 प्रतिशत। और कुल्फ़ी में कितना होता है? तो बच्चों कुल्फ़ी में वसा की मात्रा 5 से 10 प्रतिशत होती है। दोनों को याद रखें। आइसक्रीम में फैट कितना? 10 से 12। कुल्फ़ी में फैट कितना? तो 5 से 10 परसेंट। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। नेक्स्ट है कुल्फ़ी बनाने के लिए मटके में जो बर्फ़ और नमक मिलाई जाती है, तो बर्फ़ और नमक का जो रेशियो होता है वो होता है चार अनुपात एक, मतलब चार भाग बर्फ़ तो एक भाग उसमें नमक डाला जाता है। ये विशेषकर याद रखिएगा अनुपात, कंफ्यूज मत हो जाना। चार भाग क्या बर्फ़ तो एक भाग क्या, एक भाग आपका नमक मिलाया जाता है। नेक्स्ट है बच्चों आपका आइसक्रीम में जो सुवास कारक है, Important है बच्चों, आइसक्रीम में सुवास कारक चार डिग्री सेल्सियस ताप पर मिलाते हैं। विशेष याद रखना, आइसक्रीम में जो सुगंध वाले पदार्थ आपका चाहे वनीला हो, चाहे ऑरेंज हो या स्ट्रॉबेरी हो या चॉकलेटी हो, तो जो भी सुवास कारक आपके उसमें डाले जाते हैं तो डाले जाते हैं उस समय जो टेम्परेचर होता है वो कितना होता है? फोर डिग्री सेल्सियस। कितना होता है? Four degree Celsius. इसके बाद कुल्फ़ी एक देसी हिमीकृत दूध पदार्थ है। कैसा है? देसी। देसी का मतलब जानते हो ना, इंडिजिनस, गाँव का है अपना। आइसक्रीम तो विदेशी है, लेकिन देसी क्या है? कुल्फ़ी। कुल्फ़ी देसी हिमीकृत मतलब बर्फ़ का बना हुआ दुग्ध पदार्थ है, मतलब दूध उसमें पाया जाता है। आइसक्रीम का संगठन निश्चित होता है। आइसक्रीम का संगठन कैसा होता है? निश्चित। तो कुल्फ़ी का कैसा हुआ? अनिश्चित होता है। आपको पता है कि कुल्फ़ी और आइसक्रीम में जो अंतर है वो एग्जाम में पूछा जाना है, हंड्रेड परसेंट याद कर लेना उसको आप लोग। कुल्फ़ी और आइसक्रीम में अंतर आपका आएगा एग्जाम में, ये याद रखें आप लोग। नेक्स्ट है बच्चों, कुल्फ़ी जमाए जाने वाले सांचों को क्या कहते हैं? शंकु। जिन पर कुल्फ़ी जमाई जाती है उन्हें क्या बोलते हैं? उन्हें शंकु कहा जाता है। इसके बाद सोडियम एल्जिनेट एक आइसक्रीम का क्या होता है? सोडियम एल्जिनेट एक स्थायी कारक है, परमानेंट फैक्टर होता है, ध्यान रखें। सन अठारह सौ सत्तावन में अमेरिका के बाल्टीमोर शहर में, कौन से शहर में? बाल्टीमोर शहर में आइसक्रीम सबसे पहले बनाई गई थी। यह सबसे पहला उद्योग वहाँ पर उद्योग लगाया गया था। सन अठारह सौ सत्तावन में अमेरिका के बाल्टीमोर शहर में आइसक्रीम का सबसे पहले क्या लगाया गया था? उद्योग या बिजनेस लगाया गया था।
नेक्स्ट है बच्चों, कुल्फी में स्टेफिलोकोकस बैक्टीरिया अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। कौन से? स्टेफिलोकोकस बैक्टीरिया सबसे ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। और आइसक्रीम में वनीला, चॉकलेट, स्ट्रॉबेरी, गुलाब मुख्य सुवास कारक होते हैं, सुवास करता होते हैं। पहले बता चुका हूँ, आप कहीं भी आइसक्रीम आपने खाई होगी तो आपको अच्छी प्रकार से ये चीज़ मालूम भी होगी, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों आपका दूध के संघनन के लिए। संघनन मतलब जानते हैं आप लोग, इस संघनन गलत लिखा है, संघनन होता है वो, के लिए सबसे अच्छा जो टेम्परेचर होता है वो कितना होता है? पचहत्तर से पचासी डिग्री सेल्सियस। याद रखें 75 से 85 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर दूध के कंडेंस्ड। आपको पता है दूध जो गाढ़ा दूध बनाया जाता है उसको आपको संघनित दूध बनाया जाता है, उसके लिए टेम्परेचर याद रखना पचहत्तर से पचासी डिग्री सेल्सियस। फुहार शुष्कन विधि द्वारा बनाए गए दुग्ध चूर्ण की घुलनशीलता 99% होती है। जी हाँ, एक विधि होती है दूध से पाउडर बनाने की, जिसका नाम है फुहार शुष्कन विधि। इस विधि में यदि दूध से पाउडर बनाया गया और उस पाउडर को यदि पानी में घोलें तो 99% वह घुल जाता है। तो याद रखें उसकी घुलनशीलता कितनी होती है, 99% होती है। इसके बाद दुग्ध चूर्ण में अधिकतम नमी कितनी होती है, तो ध्यान रखें दुग्ध चूर्ण में अधिकतम नमी 5% होनी चाहिए। दुग्ध चूर्ण में अधिकतम नमी कितना होना चाहिए? दुग्ध चूर्ण में अधिकतम नमी 5% होनी चाहिए। होता है सपरेटा दूध में 35.5% प्रोटीन होता है। विशेष याद रखें बच्चों, इंपॉर्टेंट है। सपरेटा जो दूध होता है, सपरेटा दूध कौन सा होता है? वह दूध जिससे क्रीम निकाल ली गई हो। क्रीम निकालने के बाद बचा हुआ दूध सपरेटा दूध कहलाता है। और सपरेटा दूध में प्रोटीन याद रखना 35.5% बचता है। कितना परसेंट? 35.5%। ठीक है, चलिए इसके बाद है बच्चों आपका दुग्ध चूर्ण। तो दुग्ध चूर्ण जो होता है, जिसको हम लोग मिल्क पाउडर कहते हैं, इसमें वसा की मात्रा 26% होती है। कितने परसेंट? दुग्ध चूर्ण में वसा की मात्रा 26% होती है, विशेष याद रखना। और मीठे संघनित दूध में जिसमें चीनी मिला दी जाती है, चीनी की मात्रा कितने मिलाते हैं? तो चीनी की मात्रा 25% उसमें होती है। कौन से में? मीठे संघनित दूध में। बात करते हैं हम लोग आगे संघनित दूध का दूसरा नाम। याद रखना संघनित दूध जो होता है कंडेंस्ड मिल्क, इसका दूसरा नाम है मखनिया दूध। क्या नाम है इसका? इसका दूसरा नाम है मखनिया मिल्क। नेक्स्ट है फुहार शुष्कन विधि द्वारा सर्वश्रेष्ठ क्वालिटी का दूध चूर्ण तैयार होता है। फुहार शुष्कन विधि द्वारा सर्वश्रेष्ठ क्वालिटी का दूध पाउडर जो आता है वो सबसे बेस्ट तैयार। फुहार शुष्कन विधि आप जानते होंगे कि इसमें एक चैम्बर बनाया जाता है, उसमें दूध को फुहार के रूप में पहुंचाया जाता है और उसमें टेम्परेचर जो रहता है ना, वो हवा का टेम्परेचर रहता है, इतना आपका ज़्यादा रहता है कि जैसे ही दूध को पहुंचाया उसमें तो वो जिसमें जितना भी पानी होता है वो उड़ जाता है और शेष जो दूध बचता है वो नीचे इकट्ठा होने लगता है पाउडर के रूप में। उसको खुरच लेते हैं, then powder बना लेते हैं। चलिए, मिल्क पाउडर तथा संघनित दूध बनाने का उद्देश्य क्या है? तो देखिए, मिल्क पाउडर तथा संघनित दूध बनाने का उद्देश्य है दूध को लंबे समय तक सुरक्षित रखना। ठीक है, संघनित दूध को साढ़े चार डिग्री सेल्सियस ताप पर संग्रहित करते हैं। याद रखना, संघनित दूध को साढ़े चार डिग्री सेल्सियस ताप पर इकट्ठा किया जाता है या उसको स्टोरेज करके रखा जाता है, विशेष याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट है बच्चों आपका दुग्ध संघ मंडल, याद रखें दुग्ध संघ मंडल बता रहा, इसमें सदस्य कितने होते हैं ध्यान रखना है। दुग्ध संघ मंडल जो होता है इसमें तेरह सदस्य होते हैं। और दूसरा है राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड। तो राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? याद रखें राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की स्थापना 1965 में की गई थी। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? 1965 में, 1965 में। इसको हम लोग राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड को एनडीडीबी कहते हैं, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, याद रखें। राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान की स्थापना सन 1988 में की गई थी। कहाँ पर की गई थी ये भी याद रखना, जयपुर राजस्थान में की गई थी। राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान की स्थापना 1988 में राजस्थान जयपुर में की गई थी। दूध को पाश्चुरीकृत तिरसठ डिग्री सेल्सियस ताप पर 30 मिनट तक करते हैं। कब करते हैं? 63 डिग्री सेल्सियस तापमान पर 30 मिनट्स के लिए किया जाता है। राष्ट्रीय सहकारिता विकास निगम, राष्ट्रीय सहकारिता विकास निगम की स्थापना कब हुई? तो याद रखें ये उन्नीस सौ बहत्तर में हुई है। और Important ये है कि पाश्चुरीकृत दूध को 4 डिग्री सेल्सियस ताप पर संग्रहण करते हैं। देखो जो आइसक्रीम में सुवास कारक मिला रहे थे वो कितने डिग्री सेल्सियस ताप पर? 4 डिग्री पर। और ये भी याद रखना पाश्चुरीकृत दूध को भी 4 डिग्री सेल्सियस ताप पर ही संग्रहण करते हैं, मतलब स्टोरेज किया जाता है। दुग्ध उत्पादक सहकारी संघ का ढांचा कैसा होता है? त्रिस्तरीय, मतलब तीन लेवल वाला होता है, थ्री स्तरीय होता है, ये ध्यान रखें आप लोग। दुग्ध उत्पादक सहकारी संघ का ढांचा, ठीक है। चलिए बात करते हैं हम लोग आगे। तो बच्चों ये याद रखना आप लोग, दूध का पाश्चुरीकरण तिरसठ डिग्री पर तीस मिनट के लिए। राष्ट्रीय सहकारिता विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में है और पाश्चुरीकृत दूध को चार डिग्री सेल्सियस ताप पर संग्रहण किया जाता है। दूध उत्पादक सहकारी संघ का ढांचा कैसा है? दूध उत्पादक सहकारी संघ का ढांचा त्रिस्तरीय है, ये आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश राज्य सहकारी संघ में दूध की कीमत का निर्धारण कौन करता है? तो ध्यान रखें मध्य प्रदेश में राज्य सहकारी दूध संघ में दूध की कीमत निर्धारण फैट से होता है। वसा की मात्रा यदि दूध में ज़्यादा है तो दूध की कीमत भी ज़्यादा होगी। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल हरियाणा में स्थित है। इसको हम लोग एन डी आर आई के नाम से जानते हैं। नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? करनाल हरियाणा। इसके बाद हम लोग बात करते हैं भारत में सर्वाधिक दूध उत्पादन कहाँ होता है? तो भारत में सर्वाधिक दूध का उत्पादन होता है आपका उत्तर प्रदेश राज्य में। कहाँ पर होता है? उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वाधिक दूध का उत्पादन होता है। अमूल, अमूल का पूरा नाम क्या है? तो बेटा सब लोग जानते हैं आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड। क्या है? आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड, जो कि आनंद गुजरात में स्थित है। केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान, तो केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान हिसार हरियाणा में स्थित है। कहाँ पर है बच्चों? केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान हिसार हरियाणा में स्थित है। नेक्स्ट है बच्चों केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान, ये पहले बता चुका हूँ, फिर भी देख लीजिए आप लोग। केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान फरेह मथुरा में स्थित है। ऑपरेशन फ्लड योजना दूध उत्पादन से संबंधित है। ऑपरेशन फ्लड योजना किससे संबंधित है? दूध उत्पादन से संबंधित। नेक्स्ट है समानता एवं ऐच्छिक सदस्यता, ये सहकारिता के सिद्धांत है, पूछे गए हैं, ध्यान रखें। समानता एवं ऐच्छिक सदस्यता ये किसके सिद्धांत है बच्चों? ये सहकारिता कॉपरेशन के सिद्धांत है।
नेक्स्ट है, भारतीय डेयरी निगम की स्थापना कब की गई? तो भारतीय डेयरी निगम की स्थापना सन 1970 में हुई थी। कब हुई थी? 1970 में। भारतीय डेयरी निगम की स्थापना कब हुई? तो भारतीय डेयरी निगम की स्थापना सन 1970 में हुई थी। इसके बाद दूध को विक्रय हेतु एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना क्या कहलाता है? तो आप जानते हैं कि दूध को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना कहलाता है परिवहन कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? परिवहन कहलाता है। नेक्स्ट है बच्चों आपका एनडीडीबी। एनडीडीबी का पूरा नाम अभी बता चुका हूँ, national dairy development board. ये डेयरी की स्पेलिंग गलत है, ध्यान रखें। नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की डेयरी की स्पेलिंग होती है D A I R Y, ये आपकी डेयरी की स्पेलिंग होती है, डेवलपमेंट बोर्ड, ठीक है ना। इसके बाद एन आई एम क्या है? एन आई एम का पूरा नाम है क्या? National institute of agriculture marketing, और इसका मुख्यालय जयपुर में है, राजस्थान में। आपको बता चुका हूँ इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ अट्ठासी, ये भी मैं आपको पहले ही क्लियर कर चुका हूँ। अमूल का मुख्यालय क्या है? आनंद गुजरात में, ये आपको पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है। चलिए, भारतीय डेयरी निगम, देखिए भारतीय डेयरी निगम जिसको हम लोग आईडीसी के नाम से जानते हैं, इंडियन डेयरी कॉरपोरेशन की स्थापना कब हुई? 1970 में, फरवरी 1970 में हुई। एनडीआरआई, नेशनल एनडीआरआई होना चाहिए, ये तो आएगा नहीं इसमें। नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये आपका राष्ट्रीय संस्थान एवं डीम्ड विश्वविद्यालय का इसको दर्जा प्राप्त है। डीम्ड विश्वविद्यालय का इसको क्या है, दर्जा प्राप्त है। मध्य प्रदेश राज्य सहकारी दुग्ध संघ में दूध की कीमत का निर्धारण फैट से होता है, ये चीज़ मैं आपको पहले ही क्लियर कर चुका हूँ। और दूध को एक स्थान से दूसरे स्थान पर परिवहन, ये भी मैं बता चुका हूँ। पच्चीसवा ये जरूर देख लीजिए, इंपॉर्टेंट है। नेफेड का पूरा नाम है भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारिता एवं विपणन फेडरेशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है बच्चों आपका एक आदर्श मुर्गीशाला। एक आदर्श मुर्गीशाला भूमि के धरातल से दो फीट ऊंची होना चाहिए, ध्यान रखना है। एक आदर्श जो मुर्गीशाला है भूमि के धरातल से कितनी फीट? दो फीट, या इसको हम लोग साठ सेंटीमीटर भी कह सकते हैं। कितने सेंटीमीटर? साठ सेंटीमीटर ऊंची होना चाहिए। इसके बाद मुर्गी घर का टेम्परेचर पचास से पचासी डिग्री फ़ारेनहाइट होना चाहिए। कितना? मुर्गी घर जो भी होता है, मुर्गीशाला, उसका टेम्परेचर या तापमान पचास से पचासी डिग्री फ़ारेनहाइट होना चाहिए। डीप लिटर प्रणाली मुर्गियों से संबंधित सब जानते हैं, इसको गहरी बिछावन पद्धति भी कहा जाता है। हिंदी में क्या कहते हैं इसको? गहरी बिछावन पद्धति भी कहते हैं। नेक्स्ट है बच्चों आपको भारत में मुर्गी पालन की उत्तम विधि कौन सी है? तो गहरी बिछावन पद्धति है। कौन सी पद्धति है? गहरी बिछावन पद्धति है। एक मुर्गे के साथ सामान्यतः आठ से दस मुर्गियां रखी जाती हैं। एक मुर्गे के लिए कितनी मुर्गियां? आठ से दस मुर्गियां रखी जाती हैं। नेक्स्ट है बच्चों मुर्गीशाला में खिड़की पूरब से पश्चिम होनी चाहिए। याद रखें बच्चों, मुर्गीशाला में जो खिड़की है वो कैसे होना चाहिए? पूरब से पश्चिम होना चाहिए, क्योंकि जिससे जो है धूप अच्छी प्रकार से आ सके। मुर्गी के मुंह में दांत नहीं होते। जब दांत नहीं होते तो भोजन को कैसे क्या करती होगी? जैसे भोजन खाती है ना, वो उसको उनके पेट में गिजार्ड पाया जाता है, गिजार्ड के द्वारा वह पीसती है, ये ध्यान रखें। भोजन पीसने का काम किसके द्वारा होता है? गिजार्ड के द्वारा। दांत नहीं होते, विशेष ध्यान रखें। मुर्गीशाला में प्रति मुर्गी के लिए कम से कम एक वर्ग फीट स्थान होना चाहिए। कितना होना चाहिए? एक मुर्गी के लिए एक वर्ग फीट स्थान होना चाहिए।
नेक्स्ट है पिंजरा प्रणाली पद्धति मुर्गी पालन से संबंधित। देखो गहरी बिछावन पद्धति भी मुर्गी पालन से संबंधित है और दूसरी है पिंजरा प्रणाली, ये भी मुर्गी पालन से ही संबंधित है। सूर्य के प्रकाश की कमी के कारण मुर्गियों में विटामिन डी की कमी हो जाती है। सही बात है, सूर्य का प्रकाश अगर ना मिल पाए मुर्गियों को तो उनमें आपकी बीमारी भी हो जाती है, सूखा रोग भी हो जाता है और विटामिन डी की कमी हो जाती है। मुर्गियों में पसीने वाली ग्रंथियां नहीं पाई जाती। सही बात है, मुर्गियों में एक तो दांत नहीं पाए जाते, दूसरा याद रखना मुर्गियों में पसीने वाली ग्रंथियां भी नहीं पाई जाती हैं। नेक्स्ट है बच्चों, मुर्गी फार्म की छत कैसी होना चाहिए? छप्पर पक्की खपरेल होना चाहिए। ठीक है, सौ भारी नस्ल की मुर्गियों के लिए स्थान कितना चाहिए? पैंसठ इंटू ट्वेंटी फीट का घर होना चाहिए सौ भारी मुर्गियों के लिए। मुर्गी घर सदैव दक्षिण दिशा में होना चाहिए। देखो खिड़कियां याद रखना पूरब से पश्चिम, और मुर्गी शाला किधर होना चाहिए? तो वो दक्षिण दिशा में होना चाहिए। गहरी बिछावन पद्धति से कीमती खाद प्राप्त होती है। याद रखना जो डीप लिटर प्रणाली है या गहरी बिछावन पद्धति है उससे कीमती अच्छी प्रकार की खाद प्राप्त होती है जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। मुर्गियों के खाने के पात्र को क्या कहते हैं? तो मुर्गियों के खाने के पात्र को फीडर कहा जाता है बच्चों। क्या कहा जाता है? फीडर कहा जाता है। मुर्गीशाला का फर्श कैसा होना चाहिए? तो मुर्गीशाला का फर्श पक्का होना चाहिए। मुर्गी छः माह में अंडा देना प्रारंभ कर देती है। कितने माह में बच्चों? मुर्गी छः माह में अंडा देना प्रारंभ कर देती है। आंध्र प्रदेश राज्य को अंडे की टोकरी कहा जाता है, सब जानते होंगे इसको। तो आंध्र प्रदेश राज्य में सबसे ज़्यादा अंडा उत्पादन मुर्गी पालन होता है, इसलिए वहाँ पर आंध्र प्रदेश राज्य को अंडे की टोकरी कहते हैं। असील मुर्गी एक लड़ाकू नस्ल है। जी हाँ बच्चों, जो मुर्गा होता है और उनको लड़ाने के काम लाते हैं मनोरंजन के लिए, स्पेशली इनको पाला जाता है। पिंजरा प्रणाली में मुर्गियों में विटामिन डी की कमी होती है। सही बात है, पिंजरा प्रणाली जो होती है उसमें अच्छी प्रकार से धूप न मिल पाने के कारण मुर्गियों में विटामिन डी की कमी हो जाती है। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो स्वास्थ्य की दृष्टि से डीप लिटर प्रणाली सबसे बेस्ट मानी जाती है, पिंजरा से भी बेस्ट मानी जाती है, ध्यान रखें। नेक्स्ट है बच्चों, मुर्गी आहार में अगर हम बात करें, मुर्गी आहार में प्रोटीन, मुर्गी आहार में प्रोटीन लगभग कितना परसेंट होती है? पंद्रह से बीस परसेंट आपका प्रोटीन होता है। मुर्गियों में दांत नहीं होते, वो तो पहले बता चुका हूँ। इस कारण से गिजार्ड के द्वारा भोजन पीसने का कार्य किया जाता है। गिजार्ड मुर्गियों के अंदर रहता है जो कि भोजन पीसने का कार्य करता है। विटामिन डी की कमी से मुर्गी के अंडों का कवच पतला हो जाता है। अगर मुर्गियों में विटामिन डी और कैल्शियम ये दोनों ही अगर कमी हो जाए तो मुर्गियों का जो अंडा का कवच होता है ना, वो क्या हो जाता है, आपका पतला हो जाता है। नेक्स्ट है बच्चों, मुर्गियों के आहार में कंकड़ पीसकर शामिल किए जाते हैं क्योंकि इनमें कैल्शियम पाया जाता है, इस कारण से मुर्गियों के आहार में कंकड़ पीसकर शामिल किए जाते हैं। मुर्गियों के आहार में कैल्शियम की कमी से अंडा उत्पादन कम हो जाता है। सही बात है, क्योंकि कैल्शियम अंडे का कवच बनाते हैं और यदि कैल्शियम की मुर्गियों में कमी हो जाए तो हमेशा अंडा उत्पादन कम हो जाएगा।
नेक्स्ट है बच्चों, विटामिन ई की कमी से मुर्गियों में प्रजनन क्षमता कम हो जाती है। सही बात है, मुर्गियां प्रजनन क्षमता यानी कह सकते हैं हम लोग नपुंसकता या स्टेरिलिटी उनमें आ जाती है विटामिन ई की कमी से। विटामिन डी की कमी से मुर्गियों के चूजों में सूखा रोग, जिसको हम लोग रिकेट्स के नाम से भी जानते हैं, मतलब मुर्गियों की हड्डियां भी कमज़ोर हो जाती हैं विटामिन डी की कमी से। विटामिन ए की कमी से मुर्गियों में रोप बीमारी, कौन सी बीमारी ध्यान रखें, मुर्गियों में विटामिन ए की कमी से रोप बीमारी हो जाती है बच्चों। इसके बाद है 100 मुर्गी के बच्चों के लिए 20 लीटर पानी की आवश्यकता। कितना पानी चाहिए? 100 मुर्गियों के लिए बच्चों 20 लीटर पानी की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है बच्चों, अंडा देने वाली मुर्गी को प्रतिदिन 120 से 180 ग्राम आहार की आवश्यकता होती है। अंडा देने वाली जो भी मुर्गी होती है उसको प्रतिदिन कितना आहार चाहिए? 120 से 180 ग्राम आहार की आवश्यकता होती है। मुर्गी आहार में मछली का चूरा प्रोटीन तत्व प्रदान करता है। जो हम लोग मछली का चूरा मुर्गियों को देते हैं ना, वो क्या करता है? मुर्गियों को प्रोटीन प्रदान करता है, प्रोटीन तत्व प्रदान करता है। मछली चूर्ण में 45 से 55 परसेंट प्रोटीन पाया जाता है। विशेष याद रखें, मछलियों का जो चूर्ण होता है, मछली का चूरा जो मुर्गियों को खिलाते हैं जनरली, उसमें 45 से 55 परसेंट लगभग प्रोटीन पाया जाता है। राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू जिसको कहते हैं, इसकी कमी से मुर्गियों में अंगघात बीमारी हो जाती है। राइबोफ्लेविन जो कि रासायनिक नाम है विटामिन बी टू का, उसकी कमी यदि मुर्गियों में हो जाए तो अंगघात, जिसको हम लोग लकवा के नाम से भी जानते हैं, लकवा बीमारी या पैरालिसिस हो जाता है। नेक्स्ट है आपका मुर्गी आहार में ग्रिट कैल्शियम खनिज प्रदान करता है। ग्रिट आपका होता है जो टुकड़े होते हैं पत्थरों के, या कह सकते हैं चूने के पत्थरों के टुकड़े होते हैं ना, ग्रिट जो खिलाई जाती है ना, वो कैल्शियम प्रदान करती है। मुर्गियों में विटामिन सी की कमी से होने से जो रोग होता है वो होता है चर्म रोग, दांत खात खुजली हम लोग कह सकते हैं, वो विटामिन सी की कमी से होते हैं। विटामिन के की कमी, विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता। मुर्गियों में अगर ब्लड निकलने लग जाए तो वो बंद नहीं होता है, ध्यान रखें विटामिन के की कमी से। कैल्शियम एवं फास्फोरस मुर्गियों की हड्डियों को मजबूत करते हैं, सब जानते हैं इन चीज़ों को। आगे हम बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट, प्लोरम बीमारी। मुर्गियों को सब प्लोरम बीमारी को सफ़ेद दस्त, व्हाइट वेसलरी डायरिया के नाम से जानते हैं। सही बात है, मुर्गियों में बीमारी होती है प्लोरम बीमारी, इसको सफ़ेद दस्त और वेसलरी व्हाइट डायरिया भी कहा जाता है। सफ़ेद दस्त बीमारी जो रोग कारक है वो है साल्मोनेला प्लोरम। ये सफ़ेद दस्त बीमारी आपके साल्मोनेला प्लोरम जीवाणु के द्वारा होती है। किसके द्वारा होती है? जीवाणु के द्वारा ये होती है। सफ़ेद दस्त बीमारी के लक्षण सात से दस दिन में प्रकट हो जाते हैं। याद रखें बच्चों, सफ़ेद दस्त जो बीमारी है ये इसके लक्षण सात से दस दिन में प्रकट हो जाते हैं। कितने दिन में? सात से दस दिन में। सफ़ेद दस्त बीमारी से कम उम्र के चूजे प्रभावित होते हैं। याद रखें, सफ़ेद दस्त बीमारी अगर होती है तो सबसे ज़्यादा होती है कम उम्र के चूजों को।
पोरोसिस एवं रिकेट्स रोग ये पोषकहीनता वाले रोग हैं। पोषकहीनता मतलब पोषक तत्व की कमी से होते हैं, चाहे पोरोसिस हो या दूसरा रिकेट्स हो। दूसरी बीमारी है फाल पॉक्स। फाल पॉक्स रोग विषाणु से होता है मुर्गियों में, याद रखें। फाल पॉक्स बीमारी किसके द्वारा होती है? आपकी विषाणु के द्वारा होती है। दूसरा है चेचक रोग। चेचक रोग दूसरा नाम है, याद रखें, फाल पॉक्स को ही चेचक बोलते हैं, याद रखें, चेचक रोग को ही फाल पॉक्स बोलते हैं, ठीक है। तो मुर्गियों में ये कब होता है? ये ग्रीष्म ऋतु में, यानी गर्मियों की ऋतु में सबसे ज़्यादा होता है, सब जानते होंगे इसको। तो श्वसन शोथ रोग ये शरद ऋतु में फैलता है। ये कब फैलता है श्वसन शोथ? याद रखें, ये शरद ऋतु में फैलता है। इसके बाद हम बात करते हैं टांगे कमज़ोर होना, पूंछ नीचे की ओर लटक जाना, ये पुलोरम बीमारी के लक्षण है। टांगे कमज़ोर होना, पूंछ नीचे की ओर लटक जाना, ये कौन सी बीमारी के लक्षण है? पुलोरम बीमारी के लक्षण है। कोम्ब, कोम्ब मतलब कलंगी जो होती है, आपने देखा होगा, ऊपर होती है सर पे। त्वचा पर छाले पड़ना फाल पॉक्स बीमारी के लक्षण है। अगर त्वचा पर छाले पड़ जाते हैं और कलंगी पर छाले पड़ जाते हैं तो ये किस बीमारी के लक्षण है? ये फाल पॉक्स या चेचक बीमारी के लक्षण है। इसके बाद हम बात करते हैं पक्षी को चोट लगना एक यांत्रिक रोग है। ध्यान रखना, पक्षी को यदि चोट लग जाती है तो कौन सा रोग है? एक मैकेनिकल डिजीज़ है। गोल कृमि एवं आंतरिक परजीवी होते हैं। गोल कृमि जो होते हैं आपके कैसे होते हैं? आंतरिक परजीवी, इंटरनल पैरासाइट होते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं पुलोरम बीमारी का प्रकोप इंक्यूबेटर द्वारा प्राप्त चूजों में होता है। सब जानते हैं कि अंडों से चूजे जो निकाले जाते हैं इंक्यूबेटर द्वारा, उससे जो प्राप्त चूजे होते हैं तो उनमें आपकी पुलोरम बीमारी ज़्यादातर होती है। फालपॉक्स बीमारी को गम्बोरो के नाम से जानते हैं। याद रखिएगा, फालपॉक्स या चेचक जो बीमारी है उसका दूसरा नाम भी याद रखना, गम्बोरो उसको कहा जाता है। चेचक रोग चूजों में अधिक फैलता है। देखो, चाहे फालपॉक्स का चेचक बोलें या फालपॉक्स, ठीक है, वो तो ठीक है। चेचक रोग और एक और था प्लोरम, दोनों ही बीमारियां चूजों में होती हैं, ये ध्यान रखें आप लोग। वीडब्ल्यूडी का पूरा नाम वेसलरी व्हाइट डायरिया, याद रखें इसको प्लोरम कह रहे थे आप लोग, उसका पूरा नाम है वीडब्ल्यूडी, वेसलरी व्हाइट डायरिया। रानीखेत बीमारी विषाणु द्वारा फैलती है, सब जानते हैं। मुर्गियों की चोंच काटना डी विकिंग कहलाता है। ये रानीखेत बीमारी को याद रख लेना भैया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ मैं नेक्स्ट डे, ध्यान रखें आप लोग, आईएमपी क्वेश्चन आएंगे आएंगे आपके, है ना। मुर्गियों में टीबी माइक्रोबैक्टीरियम जीवाणु द्वारा होती है। मुर्गियों में जो टीबी होती है किसके द्वारा होती है? माइक्रोबैक्टीरियम बैक्टीरिया के द्वारा, जीवाणु के द्वारा होती है। विषैला विषैला भोजन खाने से मुर्गियों में रासायनिक रोग हो जाता है। याद रखें, विषैला भोजन अगर खाती हैं मुर्गियां तो कौन सा रोग हो जाता है? रासायनिक। चोट लगती है तो कौन सा? यांत्रिक रोग, ध्यान रखें। दांत खात खुजली फफूंद जनित रोग है, फफूंद के द्वारा फैलते हैं। फाल पॉक्स रोग में पैरों में घाव बन जाते हैं। फाल पॉक्स जो बीमारी है जिसको हम लोग चेचक कह रहे हैं, उसमें क्या होता है? पैरों में, त्वचा पर, कलंगी पर क्या बन जाते हैं? घाव बन जाते हैं, छाले बन जाते हैं। किलनी बाह्य परजीवी है, जबकि गोल कृमि एक आंतरिक परजीवी है।
अंतःपरजीवी आंत में पाए जाते हैं मुर्गियों के में, और किलनी बुखार स्पायरोकीटा गैलिनेरम के कारण होता है, याद रखिएगा। फालपॉक्स रोग को कुक्कुट शीतला के नाम से भी जाना जाता है। फालपॉक्स रोग फ़िल्टर पासिंग विषाणु से होता है। किसके द्वारा होता है? फ़िल्टर पासिंग विषाणु। ध्यान रखें, चेचक जो बीमारी है जिसको हम लोग फालपॉक्स कह रहे हैं, ये फ़िल्टर पासिंग विषाणु से होती है, वायरस जनित बीमारी है, विशेष याद रखें आप लोग। लकवा एक विषाणु जनित बीमारी, ये भी याद रखना, लकवा ये भी एक विषाणु जनित बीमारी है। तो बच्चों ये रहे आपके कंप्लीट OT. देखिए आप लोग एक घंटा भी पूरा नहीं होने दिया और आपके कंप्लीट 28 नंबर पक्के हो जाएंगे बच्चों, यदि जिसने यहाँ तक पढ़ लिया है। एक बार देखिए, दो बार देखिए, अब तीन तीन बार देखिए आप लोग, देखिए ज़रूर, सुन लीजिए, याद हो गया मतलब 28 नंबर पक्के हुए, एक भी OT आपका बाहर नहीं जाएगा। अब इतना भी नहीं पढ़ सको तो या आप जानो आपका काम। बाकी आईएमपी क्वेश्चन की आपको आ, एक वीडियो लेके आ रहा हूँ मैं, तीनों सब्जेक्ट की आएगी, चिंता ना करें, क्रॉप प्रोडक्शन की भी आएगी और एलिमेंट ऑफ साइंस की भी आएगी। तो बस पढ़ते रहें, मेहनत करते रहें। मिलते हैं आगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बच्चों, और कोई अगर किसी का डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।